नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ctet exam 2023 को लेकर एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। ctet की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक महत्वपूर्ण नोटिस जारी की गई है, जिसमें दोस्तों परीक्षा तिथि के बारे में बताया गया है और किस प्रकार से परीक्षा होगी इसके बारे में भी बताया गया है। तो चलिए सबसे पहले सार्वजनिक सूचना जो है उसे देख लेते हैं, इसमें क्या लिखा गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 9 जून 2023 की यह न्यूज़ है। सार्वजनिक सूचना में दोस्तों लिखा गया है, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा ctet के सत्रहवें संस्करण के पंजीकृत आवेदकों को सूचित किया जाता है कि अब परीक्षा ऑफलाइन मोड यानी पेन पेपर OMR आधारित होगी। बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों, अब आपकी जो परीक्षा है ये ऑफलाइन मोड पर होगी, पहले की तरह होगी, ऑफलाइन मोड पर, ऑनलाइन मोड पर नहीं होगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और आगे बताया गया है, अब परीक्षा 20/8/2023 रविवार को पूरे भारत में पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए पहले से पंजीकृत उम्मीदवारों के लिए निर्दिष्ट शहरों में आयोजित की जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 20 अगस्त 2023 को आपका एग्जाम होगा, दिन रविवार को पूरे भारत में पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए जो पहले से पंजीकृत हैं उनका एग्जाम निर्दिष्ट शहर में आयोजित किया जाएगा। आगे दोस्तों बताया गया है विस्तृत सूचना बुलेटिन, जिसमें परीक्षा, पाठ्यक्रम, भाषा, पात्रता मानदंड और अन्य प्रासंगिक जानकारी का विवरण ctet की आधिकारिक वेबसाइट पर पहले से ही उपलब्ध है। तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों, अब आपका एग्जाम जुलाई में नहीं होगा, ये अगस्त माह में होगा, 20 अगस्त 2023 को होगा। और ये दोस्तों ऑफलाइन मोड पर होगा, यानी पेन पेपर पर आधारित होगा, OMR पर आधारित होगा। तो अब ऑनलाइन मोड पर एग्ज़ाम नहीं होगा। ऑनलाइन मोड पर दोस्तों थोड़ी समस्या होती थी, बड़े-बड़े प्रश्न होते थे, उनको पढ़ने में समझने में अभ्यर्थियों को समस्या होती थी, इसीलिए अब ऑफलाइन मोड पर एग्ज़ाम होगा, यानी पेन पेपर OMR पर आधारित एग्ज़ाम होगा और 20/8/2023 दिन रविवार को पूरे भारत में आयोजित किया जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों आप सभी के लिए है। इस वीडियो को अब यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।